हेलो फ्रेंड, आज मैं दिखाऊंगा इस वीडियो में दीवार घड़ी रिपेयर कैसे करें। तो हमारे पास अभी आया है अजंता कंपनी का ये दीवार घड़ी है और इसका प्रॉब्लम है नहीं चल रहा है, अर्थात dead problem. तो फ्रेंड चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं ये प्रॉब्लम कैसे ठीक करें। तो फ्रेंड इस तरह का dead problem होने से सबसे पहले जो करना होगा, इसका जो बैटरी है इसको नया लगा के देखना होगा, पुराना वाला चेंज करके इसको चेंज करके देखना होगा। तो फिर इस घड़ी के अंदर नया बैटरी लगा दिया, तो फिर देखते हैं ये चलता है क्या नहीं। तो आप देख सकते हैं नया बैटरी लगाने के बाद भी ये नहीं चल रहा है। तो इसका मतलब समझना होगा इस घड़ी के अंदर मशीन में कुछ प्रॉब्लम है जो हमें चेक करके देखना होगा इसके अंदर। तो इसके लिए हमें इसको ओपन करना होगा और इसको खोलने के लिए यहाँ पे जो भी नाट है इसको ओपन करना होगा ऐसे। और उसके बाद हमें यहाँ पे मिनट सेकंड का ये जो कांटा है इसको हमें ओपन करना होगा। और यहाँ पे ये जो कांटा है इसको धीरे से ऐसे ओपन करना होगा ऐसे। अब उसके बाद हमें इसका जो मेन मशीन है इसको हमें ओपन करना होगा। और इसको ओपन करने के लिए यहाँ पे थोड़ा सा चाप देना होगा स्क्रू ड्राइवर से ऐसे धीरे से, तो ये मशीन बाहर निकल आएगा ऐसे। तो आप देख सकते हैं। और उसके बाद इस मशीन को ओपन करना होगा ऐसे। और इसका दोनों साइड में ये लॉक है, इसको धीरे से ओपन करना होगा, नहीं तो ये लॉक टूट जाएगा ज़्यादा जोर लगाने से। तो इस मशीन का ढक्कन ओपन करने के बाद हमें चेक करना होगा कि इस मशीन के अंदर सप्लाई वोल्टेज आ रहा है क्या नहीं। तो और ये है मशीन का मेन सर्किट, एक कॉइल। तो हमें यहाँ पे सप्लाई वोल्टेज चेक करना होगा, जो बैटरी का सप्लाई है वो वोल्टेज मिल रहा है क्या नहीं। उससे पहले इसको हटा दे यहाँ से अभी। अब हमें इसका सप्लाई वोल्टेज चेक करना होगा। इसके लिए बैटरी यहाँ पे लगाना होगा और उसके बाद हमें यहाँ पे सप्लाई वोल्टेज चेक करना होगा। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं इस मशीन को 1.5 वोल्ट सप्लाई मिल रहा है, लेकिन ये मशीन काम नहीं कर रहा है। तो फ्रेंड इस तरह का प्रॉब्लम ज़्यादातर तीन कारण से होता है। एक, इस मशीन को सप्लाई वोल्टेज ना मिलने से। दो, इस मशीन का आईसी है वो ख़राब होने से। तीन, इस मशीन में धूल गंदगी लगने से भी ये प्रॉब्लम होता है। तो इस प्रॉब्लम के लिए सबसे पहले मशीन का ये जो सर्किट है इसको ठीक से साफ़ करना होगा। इसके ऊपर जो भी धूल लगी है, गंदगी, इसको यहाँ पे हमें ठीक से साफ़ करना होगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे छोटा सा एक आईसी है, ये थोड़ा सा धूल लगने से आईसी ठीक से काम नहीं कर पाते, क्योंकि यहाँ पे बहुत ही कम वोल्टेज से काम करते हैं ये आईसी, 1.5 वोल्टेज ओनली। और यहाँ पे थोड़ा सा धूल लगने से वोल्टेज ड्रॉप हो जाता है, इसीलिए आईसी काम नहीं कर पाते हैं। तो हमें यहाँ पे ठीक से साफ़ करके देखना होगा। तो फिर अगर इस मशीन को ऐसे साफ़ करने के बाद भी ठीक नहीं हुआ तो इस मशीन को चेंज करना होगा और ये मशीन चेंज करने से बिल्कुल ठीक हो जाएगा घड़ी। और ये मशीन मार्केट में 150 रुपये से लेकर 200 रुपये के अंदर मिल जाएगा बहुत आसानी से। और इसको साफ़ करने के बाद हमें इसको जैसे थी हमें वैसे ही सेटिंग करना होगा, ऐसे। और ये मशीन का लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आपका ज़रूरत है तो आप बाय कर सकते हैं। और ये मशीन ऐसे फिटिंग करने के बाद एक बार टेस्ट करके देखना होगा।
जैसे थी हमें वैसे ही फिटिंग करना होगा। उसके बाद ये सेकंड का कांटा है, इसको यहाँ पे लगा के देखूंगा। तो आप देख सकते हैं हमारा मशीन ठीक हो गया है, बिल्कुल ओके, मशीन चल रहा है। तो फ्रेंड इसका मतलब हमारा घड़ी का मशीन ठीक हो गया। अब मैं इसको घड़ी के अंदर लगा सकते हैं। तो जैसे थी हमें वैसे ही लगाना होगा। तो चलिए इसको फिटिंग कर लेते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे घड़ी का कांटा लगाने के टाइम पे आपको एक बात ध्यान रखना होगा, घड़ी का कांटा परफेक्ट 3 पर रख के सेट करना होगा, 3 बजे तक जैसा। उसके बाद टाइम एडजस्ट करना होगा। घड़ी का सब कुछ ठीक ठाक फिटिंग करने के बाद इसको घुमा के टाइम एडजस्ट करना होगा ऐसे। हमारा यहाँ पे टाइम अभी 1 बज चुकी है पूरी तरह, तो हमें 1 बजे तक टाइम सेट करना होगा यहाँ पे। तो फ्रेंड घड़ी का रिपेयर प्रोसेस कंप्लीट हो गया, बस और कुछ नहीं करना होगा। Thank you दोस्तों मेरा वीडियो देखने के लिए, और अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस तरह वीडियो मैं हर तरह लाता रहता हूँ।